नमस्कार, आप देख रहे हैं सच्ची बात, सच्चाई के साथ कहने वाला talented India news. दोस्तों, तुलना, कंपैरिजन, ये एक ऐसा शब्द है जो हमारे जिंदगी में हमेशा शामिल रहता है। वो सर्वश्रेष्ठ, मैं श्रेष्ठ क्यों? वो बेहतर, मैं सामान्य क्यों? वो विलक्षण, मैं आम इंसान क्यों? वो टॉप पर, मैं बॉटम क्यों? ये एक ऐसा शब्द है कंपैरिजन जो हमारी जिंदगी को प्रभावित करता है। और इसीलिए एक कहानी the motivational story में आज हमारा विषय है तुलना। तो शुरू करते हैं आज की कहानी। दोस्तों, क्या हुआ, एक बार एक कौवा था जो नदी किनारे एक पेड़ पर रहता था। अपनी जिंदगी से बहुत संतुष्ट और सुखी था, लेकिन उसकी ये खुशी बहुत ज्यादा दिन नहीं रही। एक दिन उसने एक हंस को देखा और जैसे ही हंस को देखा वो उससे अपनी तुलना करने लगा कि हंस सफेद है, बड़ा आकार है, कितना खूबसूरत है, और मैं काला और छोटा सा पंछी। ये सोचकर वो ये सोचने भी लगा कि हंस तो बड़ा खुश रहता होगा, चलकर पूछा जाए कि हंस कितना खुश है। अब वो हंस के पास गया और कौवे ने हंस से पूछा, भाई तुम मुझसे ज्यादा खूबसूरत हो, तुम्हारा रंग इतना सफेद है, सभी लोग तुम्हें पसंद करते होंगे, तुम बड़े खुश होगे। तो हंस ने कहा, मैं तब तक बहुत खुश था जब तक मैंने तोते को नहीं देखा था। हरा रंग, लाल रंग, मीठी जुबान, लोग उसे बहुत पसंद करते हैं। और जिस दिन मैंने तोते को देखा मुझे ये लगा कि ये कितना खुश है और मैं कितना दुखी हूँ, उसके आगे तो मेरी कुछ भी नहीं चलती होगी। अब कौवा ये सोचने लगा कि तोता हंस से भी ज्यादा खूबसूरत है, तो वो हंस से ज्यादा खुश होगा, चलकर तोते से पूछना चाहिए। अब कौवा गया तोते के पास। उसने तोते से पूछा, तुमको भगवान ने कई रंग दिए हैं, आवाज दी है, तुम्हें लोग बहुत पसंद करते हैं, तुम सर्वश्रेष्ठ हो, तो तुम तो बड़े खुश होगे अपनी जिंदगी में। तब तोते ने कहा कि मैं तब तक बहुत खुश था जब तक मैंने मोर को नहीं देखा था। मोर के पंख होते हैं, जब बादल होता है तो वो नाचने लगता है, लोग उसको पसंद करते हैं, उसकी आवाज बड़ी मीठी होती है। जिस दिन से मैंने मोर को देखा, उससे तुलना करी, तो मैं उसके आगे बहुत कमजोर नजर आया। अब तो कौवा सोचने लगा कि दुनिया में सबसे सुखी तो मोर ही होगा, क्योंकि सबसे खूबसूरत वही है, उसकी तुलना में कोई है ही नहीं। तो चल के मोर से पूछना चाहिए कि मोर कितना संतुष्ट है। उसने जंगल में मोर को खूब ढूंढा, लेकिन उसे मोर कहीं नहीं मिला। आखिर में उसे एक चिड़ियाघर के अंदर पेड़ पर एक मोर बैठा दिखा। अब वो मोर के पास गया और उसने मोर से बोला, तुम सबसे खूबसूरत हो, तुम्हारी तुलना में कोई भी नहीं है, तुम सबसे सुखी होगे। तब मोर ने कहा कि ऐसे सुख का क्या फायदा, सबसे खूबसूरत हूं लेकिन पिंजरे में कैद हूं, मुझसे अच्छे तो तुम हो, कम से कम खुले आसमान में उड़ते तो हो।
दोस्तों, इस कहानी का मॉरल यही है कि तुलना कीजिए, लेकिन तुलना ऐसी कीजिए जो आपके आगे बढ़ने में काम आए। तुलना वही अच्छी है जो आपकी क्षमता को बढ़ाए। तुलना वही अच्छी है जो आपको और काम करने के लिए प्रेरित करे। तुलना वही अच्छी है जो आपके अंदर सुधार लाए। ऐसा हमारी जिंदगी में खूब होता है। कई बार क्लास में किसी एक बच्चे को टीचर खड़ा करती है और कहती है आप इस बच्चे को देखिए, ये खूब पढ़ता है, इसके हमेशा अच्छे नंबर आते हैं, और हम उससे तुलना करने लगते हैं। कई बार हमारे रिलेशंस में होता है कि कोई आता है और कहते देखिए ये कितना काबिल है, इसकी नौकरी कितनी अच्छी है, ये सैलरी कितनी अच्छी कमाता है, और उससे हमारी तुलना करने लगते हैं। कई बार हमारे आस पड़ोस में हमारी तुलना होने लगती है और यही तुलना कई बार तो हमको मोटिवेट करती है और कई बार ये हमको अवसाद में लेके जाती है। हम उस तुलना में अपने आप को कमजोर समझने लगते हैं। हमारी आज की मोटिवेशनल स्टोरी का मोटिवेशन ही यही है कि तुलना कीजिए, लेकिन अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए तुलना कीजिए, अपने आप को कंपटीशन में लाने के लिए, क्योंकि जब आप कंपटीशन में आएंगे तब आप फाइट करने की कोशिश करेंगे और जब आप फाइट करेंगे तब जीत की भावना और जीत का जज्बा आपके अंदर आएगा। ये ध्यान रखिए, नानक साहब ने कहा है दुखिया सब संसार, सुखी कोई नहीं है। लेकिन कई बार हम ऐसे लोगों से अपनी तुलना करने लगते हैं जिनका रहन सहन, जिनकी बोलचाल, जिनकी जीवन शैली हमसे अलग होती है। इसलिए तुलना करने के पहले ये भी देखिए कि जिनसे आप तुलना कर रहे हैं उनके और आपके अंदर सिमिलैरिटी कितनी है। इस उम्मीद के साथ कि मोटिवेशन की ये स्टोरी आपके अंदर तुलना की भावना तो लाएगी, लेकिन ये तुलना आपको कंपटीशन के लिए खड़ा करेगी, आपको सक्सेस के लिए आगे बढ़ाएगी। इजाजत दीजिए अपने दोस्त को, फिर होगी आपसे मुलाकात किसी और कहानी के साथ। तब तक देखते रहिए talented India news का एक कहानी, the motivational story, क्योंकि हम कहते हैं सच्ची बात सच्चाई के साथ। धन्यवाद।
अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें।